हाँ जी साहब, welcome to Mycarhelpline. कैसे आप लोग? आज बात कर रहे हैं HONDA CARS INDIA के बारे में, एक ऐसी जापानीज कार मैन्युफैक्चरर जिसे इंडियन मार्केट में ग्लोरियस 25 साल हो गए हैं। एक ऐसी कंपनी जिसका भारतीय पैसेंजर का मार्केट में एक समय ऐसा दबदबा था कि उसका भारतीय पैसेंजर का मार्केट में मार्केट शेयर था 7%। It was striving so as to become the third best auto manufacturer. Mahindra के बहुत निकट थी। महिंद्रा का मार्केट शेयर 9% था, होंडा का मार्केट शेयर था 7%। HONDA CARS INDIA की जो कार्स बिकती थी, they were selling without any kind of discount offers. उनका जो पोर्टफोलियो था वो हर सेगमेंट में डोमिनेट करता था, whether it was a compact sedan in the form of Amaze, entry hatchback in the form of Brio, premium hatchback in the form of Honda Cars India Jazz, mid sedan in the form of Honda City, उसके बाद डब्ल्यू आर वी को लेके आते हैं कॉम्पैक्ट एसयूवी स्पेस में, प्रीमियम सेडान थी सिविक, अकॉर्ड, सी आर वी, और उनकी जो कार्स थी बी आर वी और मोबिलियो, उनको भी कैसे भूल सकते हैं। वर्तमान में सेकेंड हैंड कार सेगमेंट में बहुत ही बड़े एक्सपीरियंस ऑफर करती थी। लेकिन अब ऐसा क्या हो गया है 2025 से 2024 आते आते HONDA CARS INDIA का मार्केट शेयर जो एक समय था 7% करीब, अभी सिमट के रह गया है केवल 2%। उनकी जो एक समय पोर्टफोलियो था 9-10 गाड़ियों का, अभी रह गया केवल 3 कार्स के रूप में, Amaze, City and Elevate. एक समय जब पेट्रोल, डीजल और सीएनजी भी एक समय ऑफर किया था सिटी के अंदर, बता रहा हूँ आपको 2013-14 के आसपास, लेकिन अब केवल वो पेट्रोल कार्स ऑफर करती है। एक समय जो कंपनी जानी जाती थी पायनियर के रूप में, they were the first in the segment so as to offer in all 4 disc brakes. City 2006 में जब गाड़ी आई थी, बता रहा हूँ आपको, चारों डिस्क ब्रेक आते थे। They were the first so as to launch in sunroof in the mid sedan segment. उनकी कार जब डब्ल्यू आर वी आई थी वो कॉम्पैक्ट एसयूवी सेगमेंट में पहली कार थी जिसमें सनरूफ ऑफर हो रहा था। लेकिन ऐसा क्या हो गया कि HONDA CARS INDIA आज की तारीख में पिछड़ रही है सेल्स में, मार्केट शेयर में। सेल्स जो 2015 में 18 से 20 हज़ार गाड़ियां बिकती थी, अभी सिमट के रह गई है केवल 7 से 8 हज़ार गाड़ियों के बीच में, despite of the industry growing by 40%। क्या ऐसी कहानी है HONDA CARS INDIA के बारे में? आज का जो वीडियो है वो एक केस स्टडी के रूप में है। देखिए, जो पहली चीज़ मुझे लगता है HONDA CARS INDIA में पिछले कुछ समय से हो रही है, 5 से 7 सालों में, वो ये हो रही है, I think HONDA CARS INDIA is not keeping it with the times at present, they are slightly delayed. जब सेफ्टी के लिए इंडियन कंज्यूमर्स काफ़ी समय से एस्पायर कर रहे हैं, भाग रहे हैं, ऑल्दो HONDA CARS INDIA की जो बिल्ड अच्छी है, why they were the late to the party. उन्होंने अभी अभी अप्रैल 2024 में जाके Elevate के अंदर जो पिछले साल लॉन्च हुई थी और सिटी में अब 6 एयरबैग स्टैंडर्ड कर दिए है। चलो किए तो किए, बहुत अच्छी बात है, देर आए दुरुस्त आए, पर साहब Amaze में क्या हो गया? क्या डिज़ायर के कंपटीशन में Amaze नहीं है? सबको पता है Amaze की बिल्ड अच्छी है। अगर Amaze में 6 एयरबैग्स आ जाते हैं, ESP आ जाता है, this could have been further game changer.
City में अब सिक्स एयरबैग्स आ गए हैं, अच्छा लग रहा है। Elevate में सिक्स एयरबैग्स आ गए हैं, अच्छा लग रहा है, पर वक्त रहते क्यों नहीं आए, सवाल वो है। और वही कारण है कि Elevate की जो पोजीशनिंग पहले हो सकती थी वो अब नहीं हो पा रही है। Amaze का नया जनरेशन आना है, यस we all know, लेकिन साहब उस जनरेशन की वेट करने से पहले क्या कंपनी सिक्स एयरबैग्स ऑफर नहीं कर सकती है? क्या HONDA CARS INDIA की जो एमडी की स्टेटमेंट है सेफ्टी फॉर एवरीवन, तो उस स्टेज में सेफ्टी फॉर एवरीवन में अगर HONDA CARS INDIA में है तो क्या उनकी कार Amaze में वो नहीं होना चाहिए? तो वो पहला सवाल है जिसमें मुझे लगता है कि HONDA CARS INDIA अपने डिसीजंस में थोड़ा समय लगाती है। दूसरी चीज, again keeping up with the times, why not the HONDA CARS INDIA offering the features which the consumers are demanding these days? Three sixty camera setup car में क्यों ऑफर नहीं होता है HONDA CARS INDIA के? एक सवाल है। मैं बता रहा हूं आपको, थ्री सिक्सटी कैमरा सेटअप जो है ये not only मतलब ऐसा नहीं है कि बहुत लग्जरी फीचर है, it is something which is essential considering the Indian traffic condition. बहुत आसान हो जाता है कार को ड्राइव करना, पार्किंग से निकालना। आप बता रहा हूँ टाइट सिचुएशन में हो, उसमें makes the life very easy. वो कार में ऑफर नहीं हो रहे हैं। भारत की जो क्लाइमेटिक कंडीशंस हैं वो उसमें गर्मी इतनी ज़्यादा हो जाती है नॉर्थ इंडिया में, उसमें कूल्ड वेंटिलेटेड फ्रंट सीट्स क्यों नहीं ऑफर हो रही है? I still fail to understand why is HONDA CARS INDIA not offering. तीसरा फीचर जो HONDA CARS INDIA की कार में लगता है वो है टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम। आप बोल सकते हैं टीपीएमएस तो ऑफर हो रहा है साहब City में, Elevate में, पर साहब वो एक अलर्ट बेस्ड सिस्टम है, it's a low air pressure system. Exact tyre pressure system क्यों नहीं लेके आ रहे हैं? अब कहने के लिए तो वो HONDA CARS INDIA हाल फिलहाल में कुछ एक महीने पहले एक्सेसरी के रूप में लेके आए हैं, पर why are not they offering as a feature? वो एक बात है, जब लोग ब्रोशर की देखते हैं लिस्ट, उसमें फीचर्स क्या है, उसमें ये तीनों चीज़ें फीचर्स नदारद है। आज की तारीख में सनरूफ, मैं कितना ही वीडियो बना लूं कि सनरूफ गिमिक है, सनरूफ ऐसा है, सनरूफ वैसा है, बट फैक्ट ये है, बॉटम लाइन ये है कि लोग सनरूफ के लिए एस्पायर करते हैं और panoramic sunroof is what now becoming a trend. HONDA CARS INDIA जो एक समय में इलेक्ट्रिक सनरूफ फर्स्ट थी सेगमेंट में ऑफर करने के लिए, why have they not change with that keeping up the times? अगर पैनोरामिक सनरूफ ऑफर होती, trust me HONDA CARS INDIA की सेल्स थोड़ी सी और आगे हो जाती। जो तीसरा फैक्टर मुझे समझ में आता है, again keeping up with the times, जहां इंडियन कंज्यूमर्स आज के में जाते हैं थोड़ी performance oriented car. And let me tell you, Honda की जो City है, Elevate है, जो ये 1500 सीसी का आईवीटेक पेट्रोल इंजन है, उसको चलाने का जो मज़ा है ना, वो बाकी किसी कार में आपको नहीं मिलेगा। लेकिन साहब जो बात है वो है टर्बोचार्ज पेट्रोल इंजन के बारे में। HONDA CARS INDIA वर्तमान में भी टर्बोचार्ज पेट्रोल इंजन अपनी किसी कार में ऑफर नहीं कर रही है, despite of the competition offering in. Hyundai Creta में आता है, किया सेल्टॉस में आता है, स्कोडा कुशाक में आता है, वीडब्ल्यू टाइगुन में आता है।
क्या ऐसी बात होगी जो Honda Cars India नहीं ऑफर कर पा रही है? हुंडई वरना में आता है in the mid sedan segment, Skoda Slavia में आता है, वीडब्ल्यू वर्टस में आता है। तो Honda Cars India ऐसा नहीं कि उनके पास टर्बोचार्ज पेट्रोल इंजन नहीं है, they have this engine in the international portfolio. Thailand में अवेलेबल है, एक लीटर का इंजन है, स्मॉल इंजन है, सो उसमें जो पावर आउटपुट है वो सेम है जो होंडा के 1.5 पेट्रोल इंजन में विद 122 पीएस पावर, लेकिन टॉर्क ज़्यादा है, ऑलमोस्ट 175 न्यूटन मीटर टॉर्क है, तो परफॉर्मेंस उसमें बेहतर मिलेगी। छोटा इंजन है तो उसकी फ्यूल एफिशिएंसी भी अच्छी मिलेगी। आज के में लोग चाहते हैं थोड़ा सा फन टू ड्राइव, मैं कहता हूँ कार के सस्पेंशन को थोड़ा ट्यून अप करिए, फर्म करिए और टर्बो चार्ज पेट्रोल इंजन लेके आइए। This could have up the game for Honda Cars India. अगर वो कॉम्पैक्ट एसयूवी कार के बारे में सोच रहे हैं तो कब लेके आएंगे? मिड एसयूवी लेके आए लास्ट ईयर, Elevate ठीक है, लेकिन साहब जो, जो पार्टी हो रही है वो कॉम्पैक्ट एसयूवी सेगमेंट में भी हो रही है। कॉम्पैक्ट एसयूवी सेगमेंट में why are they late to the party? They should have bought the compact SUV car. I think एक एग्रेशन की जरूरत है, क्योंकि जो Honda Cars India का दबदबा है ना इन टर्म्स ऑफ रिलायबिलिटी, मैं बता रहा हूँ अनमैच्ड है। I am a Honda car owner for last now more than 18 years, और मेरे परिवार में, फैमिली में और लोगों के पास भी Honda car है। जो उसकी रिलायबिलिटी है वो बुलेट प्रूफ है, जो इंजन की रिफाइनमेंट है बुलेट प्रूफ है, जो कार में कैबिन स्पेस है वो बहुत बढ़िया है, नो नॉनसेंस प्रैक्टिकल कार है। लेकिन लोगों की जो चाह है ना, एक सेगमेंट ऑफ कस्टमर्स है जो चाहते हैं फीचर्स, एडवांस फीचर्स चाहिए, उनको दीजिए, तभी तो कस्टमर आपका और इंक्रीज होगा बेस। जो परफॉर्मेंस चाहते हैं उनको परफॉर्मेंस वाला इंजन दीजिए, तभी तो कस्टमर बेस इंक्रीज होगा। जो लाइफस्टाइल चाहते हैं उनको फीचर्स दीजिए पैनोरामिक सनरूफ का। I think this could have up the game for Honda Cars India, जहां मुझे लगता है थोड़ी सी कमी रह गई है। अगला जो पॉइंट है बॉस, वो है हाइब्रिड के बारे में। अब देखिए Honda Cars India की जो हाइब्रिड टेक है, मैं आपको बिल्कुल बिल्कुल स्पष्ट कहता हूँ, जो मेरा एक्सपीरियंस है सिटी हाइब्रिड के साथ या कंपेयर करूँ अगेंस्ट मारुति टोयोटा, जो हाइब्रिड है वो टोयोटा द्वारा डेवलप है, Honda की जो हाइब्रिड टेक है वो ज़्यादा रिफाइनमेंट में आपको प्लश एक्सपीरियंस ऑफर करेगी इन Honda City. ये आपको मैं कंफर्म कर रहा हूँ। जो सिटी का ड्राइविंग एक्सपीरियंस है, जो उसके हाइब्रिड के इंजन का शोर है, जो उसको हाइब्रिड चलाने का मज़ा है, वो ज़्यादा बेहतर है। I think अगर ये hybrid Honda Cars India Elevate के लोअर वेरिएंट से, ये नहीं कहूँगा टॉप में लेके आइए, आप Elevate का एस वी छोड़ दीजिए, लेकिन साहब वी से लेके आइए, we x से लेके आइए, जेड एक्स से लेके आइए। 17 से 20 लाख रुपए में अगर Honda Elevate hybrid available होती, ये Honda City के लोअर वेरिएंट्स में हाइब्रिड आता, leave aside the S V, V में आना चाहिए था, we x अब उनके जेड एक्स में आ रहा है, we x से बढ़ा दिया है, we, we x, Z x, इन सब में आ दे तो I think customer की भाई 17, 18, 20 लाख रुपए में वो सोचेगा कि मैं क्रेटा को छोड़ के Elevate पे चला जाता हूँ, मेरी कार की फ्यूल एफिशिएंसी भी बहुत बहुत आएगी। हाइब्रिड पर लोगों की सोच बदल रही है और जब गवर्नमेंट ऑफ India इस पर सब्सिडी रिबेट्स ऑफर करेगी, hybrid could find out further more economical also. तो मेरे हिसाब से Honda Cars India के पास एक टेक्नोलॉजी है, उसको लेके आना चाहिए था। They could have been game changer also.
And number five last but not the least I think जो Honda Cars India का वर्तमान में पोर्टफोलियो है, जो उनकी स्ट्रैटेजी है, जैसे उन्होंने ग्रेटर नोएडा प्लांट बंद कर दिया और जो उनका अभी राजस्थान में प्लांट है, उसकी जो प्रोडक्शन कैपेसिटी है वो पंद्रह हज़ार गाड़ियों की है, एक लाख अस्सी हज़ार गाड़ियों की है but they only sell seven to eight thousand cars तो I think they have a perfect portion so as you launch new cars in the Indian market compact SUV space में जितनी जल्दी कार लेके आए, ज़्यादा अच्छा होगा। उनकी जो कार्स है ग्लोबल लेवल पे अब बीआरवी है, मैं बता रहा हूँ मारुति सुजुकी एर्टिगा जो चौदह पंद्रह हज़ार गाड़ियाँ बिक रही है सेवन सीटर सेगमेंट में Honda cars India why can't they bring in BRV back it looks stunning in the new seg जो उसकी न्यू उसका गाड़ी बिक रही है कैबिन स्पेस ज़्यादा अच्छी है इंजन ज़्यादा रिफाइंड है सेफ्टी में ज़्यादा अच्छी है हो गई। तो साहब क्यों नहीं लेके आ सकते Honda cars India B को वापस? Honda cars India compact SUV को लेके आइए, जल्दी लेके आइए, नई Amaze को लॉन्च करिए। I think एक पंद्रह सोलह हज़ार गाड़ियाँ तो Honda Cars India को बिल्कुल बेचनी चाहिए, जहाँ पच्चीस छब्बीस साल भारतीय पैसेंजर का मार्केट में हो गए। Why are they losing the plot this is beyond my understanding तो एक बात है, आप बताइए, अगर आपके पास Honda कार है या आप Honda Cars India को ऑब्जर्व कर रहे हैं या ऑटो सेक्टर को ऑब्जर्व कर रहे हैं are you in sync with my thoughts अगर है तो मैं इस वीडियो को ट्वीट कर रहा हूँ through Honda Cars India so that अगर ये वीडियो उनका मैनेजमेंट देखे तो वो इन चीज़ों को इम्प्लीमेंट करने के बारे में सोचे। I myself is ex manufacturer I work with Maruti Suzuki earlier long back twenty years back I know the industry dynamics और मैं काफ़ी समय से ऑटो सेक्टर में हूँ। पहले आईसीआईसीआई बैंक के ऑटो लोन में था was regional sales for Delhi और उसके बाद मैं इस Mycarhelpline वेबसाइट को रन कर रहा हूँ वो लास्ट थर्टीन ईयर्स यूट्यूब भी बना रहा हूँ आपके साथ तो मेरे हिसाब से मैंने कस्टमर साइकिक के बेस में इंडस्ट्री एक्सपीरियंस शेयर करा है। तो आप इस वीडियो को शेयर करिए, ट्वीट करिए और आपको लगता है Honda Cars India के बारे में क्या वो वापसी ग्लोरी ले पाएगी, उसको कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। तो ये आज का सेशन था, कैसा लगा समझ में आता है तो आप वोट करिए और बाकी कार्स के बारे में कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए do visit the website W W W dot Mycarhelpline dot com. Website पे कॉम्प्रिहेंसिव जानकारी मिलेगी about new cars, used cars, finance, insurance, accessories और कोई प्रोफेशनल सपोर्ट चाहिए तो माई कार हेल्पलाइन फोरम में आप लोग आ सकते हैं। Thank you.